हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को LIC के दो टर्म इंश्योरेंस प्लान के बीच का Comparison करके बताने वाला हूं। तो यहां पर जो पहला प्लान होगा वो है LIC का Tech Term Plan, जिसका प्लान नंबर है 854, और जो दूसरा LIC का इंश्योरेंस प्लान है वो है Saral Jeevan Bima, इसका प्लान नंबर है 859। अगर आप इन प्लान्स के बारे में डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इन प्लान के बारे में डिटेल में जान सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में हम इनका सिर्फ Comparison देखने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये दोनों ही insurance plan term insurance plan हैं, यानी कि इनमें सिर्फ और सिर्फ डेथ बेनिफिट मिलता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें Tech Term Plan की, तो उसमें जो भी पॉलिसी होल्डर है उसकी अगर डेथ हो जाती है तो सम इंश्योर्ड का अमाउंट आपके नॉमिनी को मिल जाता है। ठीक उसी तरह से अगर आपने Saral Jeevan Bima लिया है और पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो उसमें जो भी सम इंश्योर्ड का अमाउंट है वो आपके नॉमिनी को मिल जाता है। तो उसके बाद यहाँ पर बात आती है मैच्योरिटी की। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, दोनों ही insurance plan term insurance plan है, तो इनमें मैच्योरिटी की वैल्यू नहीं होती है, यानी कि अगर पॉलिसी टर्म के दौरान पॉलिसी होल्डर की डेथ नहीं होती है तो पॉलिसी खत्म होने के बाद पॉलिसी होल्डर को कोई भी Premium वापस नहीं मिलेगा। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि इन दोनों ही इंश्योरेंस प्लान में जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो जीरो है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मिनिमम एज की। तो अगर आप LIC का Tech Term Plan लेना चाहते हैं तो उस प्लान को लेने के लिए आपकी कम से कम उम्र 18 साल की होनी चाहिए। और अगर हम बात करें Saral Jeevan Bima Plan की, तो इसमें भी आपकी जो उम्र है वो 18 साल की होनी चाहिए। उसके बाद अगर हम मैक्सिमम एज की बात करते हैं तो दोनों ही इंश्योरेंस प्लान में पैंसठ साल की मैक्सिमम एज दी गई है, यानी कि 18 साल से लेके पैंसठ साल तक के व्यक्ति इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते हैं। उसके बाद ये दोनों ही इंश्योरेंस प्लान ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप दोनों ही इंश्योरेंस प्लान को ऑनलाइन ले सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर बात आती है पॉलिसी टर्म की। तो जो ऑनलाइन Tech Term Plan है उसमें आप कम से कम 10 साल के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल के लिए ये इंश्योरेंस प्लान ले पाएंगे। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करते हैं Saral Jeevan Bima की, तो उसमें कम से कम आपको 5 साल की पॉलिसी टर्म मिल जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल के लिए आप इसमें पॉलिसी टर्म ले सकते हैं। यहाँ पर जो डिफरेंस आता है वो है मैक्सिमम कवर सीजिंग एज में, या आप कह सकते हैं मैक्सिमम मैच्योरिटी एज की। तो यहाँ पर अगर हम Tech Term Plan की बात करें तो उसमें 80 ईयर्स दी गई है और अगर हम Saral Jeevan Bima में बात करें तो वहाँ पर 70 साल की एज दी गई है। यानी कि जो भी आपकी एज अब है और जितने साल के लिए भी आप पॉलिसी टर्म लेना चाहते हैं अगर आप उन दोनों को ऐड कर देते हैं तो वो जो एज आती है वो आपकी आती है मैक्सिमम कवर सीजिंग एज। तो आपको इन दोनों का टोटल करना है और आपको देखना है कि आपकी जो मैच्योरिटी एज है वो क्या है। तो आपकी 70 और 80 साल से कम की वो एज होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जो सबसे बड़ा डिफरेंस आता है वो है मोड ऑफ पेमेंट में। तो जो ऑनलाइन टेक टर्म प्लान है उसमें आपको दो पेमेंट के ऑप्शन मिलते हैं, एक है सिंगल प्रीमियम और एक है रेगुलर प्रीमियम। लेकिन अगर हम बात करें जीवन सरल बीमा में तो उसमें आपको तीन प्रीमियम पेमेंट के ऑप्शन मिलते हैं। एक है रेगुलर प्रीमियम, उसके बाद आपको लिमिटेड प्रीमियम ऑप्शन मिलता है और आपको एक सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन मिलता है। लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, जो कि है पाँच साल के लिए और एक है दस साल के लिए। तो यहाँ पर ये Comparison इनका हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर जो डिफरेंस आता है वो है सम एश्योर्ड का। तो अगर आप LIC के टेक टर्म प्लान को लेना चाहती हैं तो उसमें आपको कम से कम 50 लाख रुपए का बीमा लेना होगा। लेकिन उसी तरफ अगर आप LIC का प्लान Saral Jeevan Bima लेना चाहती हैं तो उसमें आप कम से कम 5 लाख रुपए का बीमा ले सकते हैं। उसके बाद बात आती है मैक्सिमम सम एश्योर्ड की। मैक्सिमम सम एश्योर्ड की बात करते हैं तो LIC के टेक टर्म प्लान में कोई भी लिमिट नहीं है, लेकिन जीवन सरल बीमा में आप ज़्यादा से ज़्यादा 25 लाख रुपए का बीमा ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जो लोग कम इंश्योरेंस प्लान चाहते हैं उनके लिए यहाँ पर LIC का प्लान Saral Jeevan Bima बना है, और जो ज़्यादा इंश्योरेंस कवर चाहते हैं उन लोगों के लिए LIC का टेक टर्म प्लान बना है। यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि अगर आप 25 लाख रुपए से ज़्यादा इंश्योरेंस कवर चाहते हैं और 50 लाख से कम का इंश्योरेंस कवर चाहते हैं तो आपके पास LIC के प्लान जीवन अमर लेने का भी ऑप्शन है, जो कि आप ऑफलाइन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये दोनों ही इंश्योरेंस प्लान ऑनलाइन अवेलेबल है। जो भी आप इंश्योरेंस प्लान लेना चाहते हैं वो आप LIC की वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। तो आइए अब इन दोनों ही प्लान के प्रीमियम का Comparison करके देख लेते हैं कि कौन से प्लान में आपको कितना प्रीमियम पे करना होगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले LIC की वेबसाइट licindia.in open कर लेनी है। जैसे ही आप ये वेबसाइट ओपन करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको एक नीचे ऑप्शन मिलेगा क्लिक here to bye का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक इस तरह की विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है LIC Saral Jeevan Bima और यहाँ पर नीचे की तरफ दिया हुआ है LIC tech term plan. तो आइए हम दोनों ही विंडो को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Saral Jeevan Bima का टैब ओपन हो चुका है। तो हमें यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक टू बाय ऑनलाइन पर। अगर आप इस प्लान के बेनिफिट देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाती हैं। इन ऑप्शंस की मदद से आप इनके बेनिफिट्स यहाँ पर देख पाएंगे।
तो उसके बाद हम क्लिक करते हैं क्लिक टू बाय ऑनलाइन पर। यहाँ से हम अपनी पॉलिसी का प्रीमियम कैलकुलेट कर पाएगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम एंटर करना होगा, आपका लास्ट नेम एंटर करना होगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी और जिस भी सिटी में आप रहते हैं वो सिटी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड एंटर करना होगा। तो मैं ये सभी डिटेल्स एंटर कर देता हूँ। ये सभी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर टिक कर देना है और कैलकुलेट प्रीमियम पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है उस पर आपको एक ओटीपी देखने को मिल जाएगा। तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंडियन रेजिडेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करके अपना जेंडर यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। ये करने के बाद आपको यहाँ पर सम एश्योर्ड एंटर करना है। तो हमने देखा था कि Saral Jeevan Bima में जो सम एश्योर्ड है वो 5 लाख से 25 लाख रुपए तक का हम ले सकते हैं। तो अभी के लिए मान के चलते हैं हम 25 लाख रुपए का यहाँ पर कवर चाहते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। तो अभी के लिए मान लेते हैं कि हम रेगुलर प्रीमियम पेमेंट मोड यहाँ पर लेना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ से पेमेंट मोड हम ईयरली सेलेक्ट कर लेते हैं और जो पॉलिसी टर्म है वो मान लेते हैं कि हम 30 साल की लेना चाहते हैं, यानी कि हम 30 साल के लिए इसका इंश्योरेंस कवर चाहते हैं। तो उसके बाद ये जो ऑटोमेटिक है वो प्रीमियम पेइंग टर्म इसमें आ जाती है, क्योंकि अगर हम रेगुलर प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन लेते हैं तो उसमें जितनी पॉलिसी टर्म होती है सेम वही प्रीमियम पेइंग टर्म होती है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर कैलकुलेट प्रीमियम पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कैलकुलेट प्रीमियम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो अमाउंट ईयरली पेमेंट करनी होगी वो देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये आपको 25 लाख रुपए के सम एश्योर्ड के लिए ईयरली पे करने होंगे। आइए अब LIC के Tech Term Plan में जानते हैं कि आपको कितना प्रीमियम पे करना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं क्लिक टू बाय ऑनलाइन पर। ये ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा LIC tech term plan के ऑप्शन में। तो यहाँ पर भी मैं सेम डिटेल्स एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमने देखा था जो मिनिमम सम एश्योर्ड का अमाउंट है वो 50 लाख रुपए हैं। तो अभी के लिए हम मान के चलते हैं कि 50 लाख रुपए का इसमें बीमा हम लेना चाहते हैं। उसके बाद हम इन डिटेल्स को सेलेक्ट कर देते हैं। इसमें भी हम regular premium payment option select कर लेते हैं ताकि इसका Comparison अच्छे से कर सके। पॉलिसी टर्म हम 30 ईयर्स एंटर कर देते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर नो पर क्लिक कर देते हैं कि हमें कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है या मेडिकल टेस्ट की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर एक्सीडेंटल बेनिफिट रिक्वायर्ड पे हम नो कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर भी हमें नो सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद हम क्लिक करते हैं कैलकुलेट प्रीमियम पर। जैसे ही आप कैलकुलेट प्रीमियम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप प्रीमियम देख सकते हैं जो कि है पाँच हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये का।
लेकिन आपको ये बात याद रखनी है, यहाँ पर जो सम एश्योर्ड है वो 50 लाख रुपए है और जो हमने पहले देखा था LIC के प्लान Saral Jeevan Bima में उसका सम एश्योर्ड था 25 लाख रुपए। यहाँ पर आपको कम सम एश्योर्ड पर ज़्यादा Premium पे करना पड़ता है। लेकिन अगर हम Tech Term Plan की बात करें तो यहाँ पर आपको ज़्यादा सम एश्योर्ड पर कम Premium पे करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दोनों की डिटेल्स है वो सब सेम है। यहाँ पे पॉलिसी टर्म थर्टी ईयर्स है, Premium पेइंग थर्टी ईयर्स है। सेम उसी तरह से हमने Tech Term Plan में भी सेम डिटेल्स एंटर की है। तो यहाँ पर जो भी सभी Comparison थे मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए हैं। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको Saral Jeevan Bima लेना है या फिर LIC का Tech Term Plan लेना है। इसके अलावा जो लोग ऑफलाइन लेना चाहते हैं वो LIC का प्लान जीवन अमर भी ले सकते हैं, या फिर अगर जो लोग Saral Jeevan Bima को ही लेना चाहते हैं वो लोग इसको भी ऑफलाइन ले सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, Saral Jeevan Bima का Premium ज़्यादा इसीलिए है क्योंकि ये जो प्लान है वो सभी इंश्योरेंस कंपनी के लिए मैंडेटरी कर दिया गया है। यानी कि कोई भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उनको IRDA guidelines के हिसाब से इस इंश्योरेंस प्लान को इंट्रोड्यूस करना था ताकि जो सभी लोग हैं उनके पास एक टर्म इंश्योरेंस प्लान लेने का ऑप्शन हो। तो यहाँ पर जो IRDAI की गाइडलाइंस आई थी उसके हिसाब से जो भी इंश्योरेंस कंपनी है उनको अथॉरिटी दी गई थी कि प्लान का जो Premium है वो खुद से डिसाइड कर सकती हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इसका Premium ज़्यादा रख दिया है। तो अब आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। अगर आप term plan ही लेना चाहते हैं तो जो भी आप term plan लेना चाहें उनका Comparison करके आप आसानी से ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको इन दोनों ही प्लान का Comparison अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, जल्दी से जल्दी मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और आप अगर ऐसी ही वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप किसी भी प्लान के बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो वो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आप सभी को फ्री में मिलती रहे। धन्यवाद।